अगर आप भी लंबे बाल चाहते हैं तभी इस वीडियो के देखें नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका रोगा नुसार में एक और इंपोर्टेंट वीडियो के साथ बाल बढ़ाने के लिए घरेलू उपायों को हर कोई अपने उपर आजमाते हुए देखा गया है आज के समय में हर कोई अपने बालों को काला घाना वे लंबा करना चाहता है खास तोर पर महिलाएं अपने बालों के प्रति बहुत ही अधिक सजग रहती हैं और तरह तरह के नुस्के अपना कर अपने बालों को बढ़ाने की कोशिस में लगी रहती हैं हर कोई चाहता है कि उनके बाल लंबे घने और मजबूत हों। इसके साथ ही वे चाहते हैं कि बाल चमकदार और रिसमी भी हों। बाल हर इंसान के लिए बहुत ही महतपूर होता है। बाल की सही देखबाल के बीना महिलाएं और पुरुस आत्व विस्वास महसूस नहीं करते हैं। महिलाओं को अपने बालों के प्रति बहुत लगा होता है। हर लड़की की चाहत होती है कि उनके बाल लंबे और घने हो। लंबे और घने बाल देखने में बहुत ही अच्छे लगते हैं। लंबे बालों से ना सिर्फ आप खुबसूरत लगते हैं बलकि खुबसूरत महसूस भी करते हैं। बालों को घना करने के लिए महिलाएं बाजार में कई प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल भी करते हैं। लेकिन इसके बावजूद भी उनके बालों पर कोई फर्क नहीं पड़ता बाल पतला होना और गिरना तब भी शुरूर रहता है जब उनका अच्छे से ध्यान नहीं रखा जाता है तो बाल बढ़ते नहीं हैं कुछ गलतीयों के कारण बाल लंबे समय से कमजोर और सफेद होने लगते हैं इसलिए आज हम आपको कुछ ऐसे उपाय बताने जा रहे हैं जिससे कि आपके बाल बहुत ही तेजी से बढ़ेंगे लेकिन इसके लिए आपको वीडियो पूरी देखनी होगी क्योंकि हम नहीं चाहते कि आपसे कोई भी खास जानकारी छूटे और आपके लंबे बालों का सपना धूरा रह जाए तो वीडियो को अंतर तक जरूर देखें दोस्तों हमारे वीडियो को लाइक कना ना भोलें इससे हमारा मोटिवेशन अप होता है साथ में चैनल को सबस्क्राइब कर दें और वेल आइकन दवाने के साथ ही आल नोटिफिकेशन को जरूर आन कर लें ताकि जब भी मैं नए वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको आपके मुबाइल पर मिल जाए इसके लिए आल नटिफिकेशन को जरूर सेलेक्ट करें नमबर एक आलू आपके रसोई में मौझूद सबजियों का राजा आलू आपके बालो की वृद्धी में मदद कर सकता है दरसर आलू में आवस्यक पोसकतत होते हैं आपके बालो को जड़ने की समस्या को दूर करते हैं और बालो को लंबा करने में मदद करते हैं इसके लिए आप एक मध्याव आकार का आलू लें उसे अच्छे से पानी से साफ करें फिर आलू को कदू कस कर लें अब मुलायम कपड़े या च्छलनी की मदद से उसके रस को निकाल लें और एक कटोरी में आलू के रस को भरें इस रस को रूई की मदद से बालो की जड़ो में लगाएं लगभग 20 मिनट के बाद अपने बालो को अच्छे से ठंड़े पानी से या फिर किसी हरबल सैंपू से धुल लें इस प्रक्रिया को आप हफते में दो बार करें ऐसा करने से आपके बाल बहुत ही तेजी से बढ़ेंगे नमबर दो अंडा अंडे में प्रोटीन की मातरा बहुत ही अधिक रहती है इसके साथ सलफर, जिंक, आईरन और फासफोरा जैसे पोसर तब भी बहुत ही ज़्यादा पाये जाते हैं इसी प्रोटीन से बालो को पोसर मिलता है आपके बाल घने चमकदार और मुलायम हो सकते हैं अंडा आपके बालो के सेहत के लिए काफी महतुपूर होता है ये आपके बालो को सुंदर और मुलायम बनाता है इसके लिए आप कच्चे अंडे के सफेर हिस्टे को फेट कर अपने बालो में अच्छे से लगाएं और लगभग 30 मिनट के बाद बालो को अच्छे से किसी हरबल सैंपू से धुल लें ऐसा करने से आपके बाल बहुत ही तेजी से पढ़ेंगे जी हाँ एलोवेरा के कई फायदे होते हैं ये तचा के साथ साथ बालो के लिए भी फायदे मंद होता है ये गुड़कारी जेल का रोजाना इस्तिमाल करने से बाल मुलायम और चमकदार हो सकते हैं इसके लिए एक एलोवेरा लें और इस एलोवेरा को अच्छे से छिल लें और चमक की सहायता से इसके जेल को निकाल लें अब इस जेल को बालो की जड़ों पर रगड़ें और रात भर के लिए लगा रहने दें अब सुबह सैंपू से अच्छे से धुल लें इस प्रकिरिया को आप हफते में दो से तीन बार कर सकती हैं ऐसा करने से बाल बहुत ही तेजी से बढ़ेंगे नमबर चार नीमबू का रस जी हाँ, बालों के देखभाल के लिए नीमबू का उपयोग सबसे जादा होता है फंगल इंफेक्सन और डेंडर्फ की समस्या को दूर करने के लिए भी लावदायक होता है बालों की ठीक से सफाई करने के लिए सेंपू में नीमबू का रस मिलाना चाहिए इसके लिए करी पत्ते को नाजल के तेल में तब तक गरम करें जब तक की तेल हलका काला रंग ने बदल जाए अब इस तेल को ठंडा करके एक सीसी में भर लें और इसे हपते में इसकेल पर लगा कर मसाज करें